नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर संतोष क्राफ्ट्स और इनोवेशन पर दोस्तों अब हम डाइस बनानी कोशिश करते हैं बूडो के लिए तो सबसे पहले हमें एक रबर चाहिए और यह हमारा ब्लेड है पेपर कट करने वाला इसको हम ले लेंगे और इससे हम रबर को आधा काट लेते हैं तो यह हमने यूजड रबर थी इसको काट लिया है अब देख सकते हैं यह खराब पड़ी थी शक्ताव सब्क जबताल लेगे हमने आधा गई है इस तरीके से त्यार कर लेना है है इसके इसको एजड आज अमने घिष करके और राउंड कर लिए का सब्सक्राइब एक Q के शेप में हमने इसको देने कोशिश की है और अब पर्मानेंट मार्कर से हम यहाँ पर नम्बर्स या बिंदियां जो हैं हम इसमें मार्क करेंगे तो दोस्तों इसमें फिर मार्किंग करेंगे तो marking करने के लिए हम यहाँ पर permanent marker का use करेंगे आप चाहे तो किसी और marker या pen का भी इस्तेमाल कर सकते हैं याद यह रखना है कि आपको total sum 7 होना चाहिए अगर आप इधर 6 mark करते हैं तो इसकी just opposite में आप यहाँ पर 1 mark करेंगे अगर यहाँ पर आप 2 mark करते हैं तो यहाँ पर आप 5 mark करेंगे और यहाँ पर अगर आप 3 mark करते हैं तो यहाँ पर आप 4 mark करेंगे total sum 7 होना चाहिए और इस तरीके से आप यह dice तैयार है आपका mark कर लेते हैं तो दोस्तों मैंने marking कर लिया आप देख सकते हैं यहां 6 mark किया है तो इसके just पीछे 1 है यहां 4 mark किया है तो इसके just पीछे 3 है यहां 5 है तो इसके just पीछे 2 है तो आप लोड़ो खेलने के लिए तेयार हैं और like, subscribe और share करना ना भूलें comment जरू करें और bell icon को जरू दबाएं